Hello everyone NK education channel पर आप सभी का स्वागत है। बीपीएससी से फिर एक बड़ा अपडेट आ रहा है। जैसा कि हमने कल अपनी वीडियो में तुरंत सबसे पहले आपको अपडेट दिया था, जो कि म्यूज़िक के अभ्यर्थी थे, उन्होंने कोर्ट केस जीत लिया है। पटना हाई कोर्ट ने उनके फेवर में फैसला सुनाया था। ठीक उसी के रिगार्डिंग उनको ये भी बोला गया था कि उन्हें परीक्षा में शामिल होने की अनुमति दी जाए। तो दोस्तों, हो सकता है कि अब इस परीक्षा की तिथि बढ़े, क्योंकि संभावनाएँ ऐसी नज़र आ रही हैं। बीपीएससी टीआरई में एसटीईटी 2019 के आधार पर एस टेट 19 और एस टेट 2021 को उम्र में छूट देने का ऑर्डर पास किया गया है। यानी कि क्योंकि जो एस टेट है वो 2019 के बाद तो हुआ ही नहीं है। जब वो हुआ ही नहीं है तो वो अभ्यर्थी कहाँ से देते? इसी को लेकर उन्होंने कोर्ट में केस भी किया था। तो उसी चीज़ को लेकर उन्होंने उन्होंने कोर्ट में रिट डाल दी थी। तो बीपीएससी को तुरंत हाई कोर्ट के द्वारा ऑर्डर दिया गया है कि ऑनलाइन या ऑफलाइन एप्लीकेशन लेना है उनको। तो ये कोर्ट का ऑर्डर है। तो अब बीपीएससी को डेट बढ़ाना पड़ेगा। देखते हैं इसमें क्या अपडेट निकल के आता है, क्योंकि जो आ, संगीत के अभ्यर्थी हैं उन्होंने उस समय, क्योंकि वो इसमें जो वैकेंसी है उनमें भी उन्होंने शो किया था और वो चाहते थे कि वो इसमें अप्लाई करें, और जो म्यूज़िक वाले होते हैं उनके लिए एस टेट करना अनिवार्य होता है, लेकिन 2019 के बाद तो एस टेट आया ही नहीं, इस वजह से वो ओवर एज भी हुए, तो इसलिए इसमें उम्र में की जो बात आ रही है वो छूट दी गई है। ये आप देख रहे होंगे, ये ऑर्डर है हाई कोर्ट का, माननीय हाई कोर्ट का ऑर्डर है। और यहाँ पर इन्होंने जो ये त्रिपुरा झा वो जो उन्होंने केस लड़ा था, ये उनकी जीत है, उनको जीत मिली है। और उन्होंने यहाँ पर उसी बात को कहा है कि जो बीपीएससी टीआरई में एसटेट 2019 के आधार पर एसटेट 2019 और सी टेट 2021 को उम्र में छूट देने का ऑर्डर पास किया है, इसीलिए उन, उन्होंने ऑर्डर भी पास किया है। तो अगली तैयारी के लिए, आगे की न्यूज़ के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।